hlo friends, आप सभी का मेरे channel Education At Home By Barkha में स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है मेरा परिचय। आज हम अपनी इस वीडियो में हिंदी में मेरा परिचय करेंगे। मैंने आपको अपनी पहले जो वीडियो बनाई है उसमें मैंने आपको इंग्लिश में माई सेल्फ बताया है और अपने आप को कैसे दूसरों के सामने बच्चे इंट्रोड्यूस करेंगे यह भी बताया है। तो आप अगर वो मेरी वो वाली मेरी वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ मेरी वो वाली वीडियो देखिए। आगे देखिए, अब हम अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, मेरा नाम, मेरा नाम है, आपका यहाँ पे जो भी नाम है आपको वो यहाँ पे लिखना है। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, मेरा नाम बरखा है, मैं साल की हूँ। अब हम ये बच्चों के लिए कर रहे हैं तो उसके बच्चों की एज के अकॉर्डिंग आप लिख सकते हैं पाँच साल, छः साल, सात साल, जितनी उनकी एज है आप उतनी एज लिख सकते हैं। मेरा जन्मदिन आपको आता है। अब आपका, आपको यहाँ पे डे, डेट ऑफ बर्थ बतानी है कि आपका जन्मदिन कब आता है। हम यहाँ पे लिख देते हैं ट्वेल्व फरवरी को आता है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे बारह फरवरी को आता है। मैं विद्यालय में पढ़ती हूँ। अभी आपको यहाँ पे अपने विद्यालय का नाम लिखना है। जिस भी विद्यालय में आप पढ़ते हैं आपको उसका नाम लिखना है। जैसे कि मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, मैं डीएवी विद्यालय में पढ़ती हूँ, डीएवी पुलिस, डीएवी पब्लिक विद्यालय में, पब्लिक विद्यालय में पढ़ती हूँ। आगे देखिए, मैं कक्षा की छात्रा हूँ। आप जिस भी कक्षा की छात्रा हैं वो यहाँ पे आप लिखेंगे कि जैसे मैं तीसरी कक्षा की छात्रा हूँ, चौथी कक्षा की हूँ, पहली कक्षा की हूँ, तो आपको वो यहाँ पे लिखना है। जैसे कि मैं पहली कक्षा की छात्रा हूँ। मैं शहर में रहती हूँ। आपको जो भी यहाँ पे शहर है, आपका गांव है, सिटी है, आपको यहाँ पे वही लिखना है। अगर आपका मेन जो आपका एड्रेस है वो ही यहाँ पे लिखिएगा और फिर लास्ट में जो शहर आता है वो शहर यहाँ पे आगे लिख सकते हैं। जैसे कि मैं शहर में रहती हूँ तो आप ऐसे लिख सकते हैं कि मैं दिल्ली शहर में रहती हूँ। मेरे पिताजी का नाम, अब आपको यहाँ पे अपने पिताजी का नाम लिखना है। जो भी आपके पिताजी का नाम है वो यहाँ पे लिखिए। जैसे कि मैंने लिख दिया है, मेरे पिताजी का नाम मनोज है। श्रीमान, यहाँ पे देखिए, अब आप यहाँ पे अपने पिताजी के नाम के आगे श्रीमान लगाएंगे, श्रीमान मनोज। अब यहाँ पे जो भी है सरनेम भी आप मेंशन करेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पे, यहाँ पे भी आप कीजिए गोयल, सरनेम जरूर होना चाहिए मेरे परिचय में, तभी आपको अच्छा लगेगा, सुनने वाले को भी अच्छा लगेगा। श्रीमान वह एक, अब यहाँ पे आपको उनका ऑक्यूपेशन लिखना है, व्यवसाय लिखना है, जो भी वो करते हैं व्यवसाय वह लिखना है। वह एक, अगर वह व्यवसायी है तो व्यवसायी लिखना है, डॉक्टर है तो डॉक्टर लिखना है, जो भी है वो लिखना। जैसे कि मैं यहाँ पे लिखती हूँ वह एक व्यवसायी है, तो व्यवसायी बिजनेसमैन है। मेरी माताजी का नाम आपको यहाँ पे आपको अपनी माताजी का नाम लिखना है। आप अपनी माताजी का नाम यहाँ पे लिखेंगे, जैसे कि मैंने लिख दिया है गायत्री श्रीमती। भी यहाँ पे हम लगाएंगे श्रीमती, श्रीमती गायत्री गोयल है। आगे देखिए, वह एक है, अगर वो गृहिणी है तो आप गृहिणी लिखेंगे, या व्यवसायी अगर आपको जॉब पे जाती है तो वो यहाँ पे मेंशन करेंगे। जैसे कि मैं लिख देती हूँ गृहिणी है। मैं संयुक्त परिवार या एकल परिवार में रहती हूँ। आप जैसे भी परिवार में रहते हैं वो आप यहाँ पे मेंशन करेंगे कि आप संयुक्त परिवार में रहते हैं या एकल परिवार में रहते हैं। आगे देखिए, अब हम यहाँ पे लिखेंगे मेरे परिवार में सदस्य हैं। आपके परिवार में जितने भी सदस्य हैं आप वो यहाँ पे लिखेंगे। जैसे मैं लिख देती हूँ, मैंने मेरे परिवार में छह सदस्य हैं। मेरा पसंद पसंदीदा फल क्या है। अब आपको यहाँ पे कुछ भी आपका जो भी पसंदीदा फल है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। जैसे कि आपका रंग है वो आप यहाँ पे रंग लिखेंगे। आपका जो खेल है पसंदीदा पसंद है जो आपको, आप वो यहाँ पे लिखेंगे। मुझे खो खो खेल बहुत पसंद है। मेरा पसंदीदा विषय अंग्रेजी है। मुझे आलू प्याज की सब्जी, आपको जो भी अच्छा लगता है वेजिटेबल है वो आपको यहाँ पे वेजिटेबल लिखना है। मुझे अभी हमारे हॉबीज़ आ गई हैं कि मुझे पढ़ना, खेलना, नाचना, गाना, जो भी आपको पसंद है आप वो यहाँ पे कुछ भी मेंशन कर सकते हैं। आगे देखिए, मेरे बहुत ज़्यादा मित्र, अब यहाँ पे हम मित्र के बारे में लिखेंगे कि हमारे कितने मित्र हैं। मेरे बहुत ज़्यादा मित्र हैं। राखी मेरी प्रिय मित्र है। यहाँ पे हमने लिखा है कि हमारी जो बेस्ट फ्रेंड है, जो आपकी बेस्ट फ्रेंड है, आप वो यहाँ पे अपना नेम मेंशन करेंगे। मेरी अध्यापिका का नाम, आपको यहाँ पे अपनी अध्यापिका का नाम लिखना है। जैसे कि मैंने लिख दिया है, मेरी अध्यापिका का नाम श्रीमती मंजू है, तो आपको वो यहीं पे लिखना है। वह मुझे अंग्रेजी पढ़ाती हैं, जो आपको वो सब्जेक्ट पढ़ाती है आपको वो यहाँ पे लिखना है। मेरी अध्यापिका के फ़ोन नंबर, अब आपको यहाँ पे अपनी अध्यापिका के फ़ोन नंबर लिखने हैं जो भी हैं। मेरी अध्यापिका मुझे बहुत प्यार करती हैं। और देखिए मेरे फ़ोन नंबर, अब आपको अपने लास्ट में यहाँ पे अपने फ़ोन नंबर देने हैं। देखिए मेन पॉइंट्स क्या हैं, जो भी हमने अभी ट्वेंटी फाइव किए हैं, लेकिन हम अगर ट्वेंटी फाइव को बिल्कुल ही आसान तरीके से अगर हम इन टेन पॉइंट्स को याद कर लें तो आप ट्वेंटी फाइव को बिल्कुल आसानी से लिख सकेंगे। देखिए सबसे पहले नाम आया है, इसमें आपको अपना नाम मेंशन करना है। उम्र है, इसमें आपको अपनी उम्र बतानी है, आप कितने साल के हो और अपनी डेट ऑफ बर्थ बतानी है। जगह है, स्थान है, इसमें आपको कहाँ रहते हो आप वो है बताना है। शिक्षा है, आप कौन से स्कूल में जाते हो, कौन सी क्लास में पढ़ते हो वो आपको बताना है। परिवार है, अब इसको देखें, इसमें काफ़ी लाइनें बन सकती हैं। परिवार है, संयुक्त परिवार में रहते हैं, कितने सदस्य हैं, आपके माताजी का नाम, पिताजी का नाम, वो क्या है, वो क्या करते हैं, यह बताना है। शौक यानी कि इसमें आपका जो पसंदीदा, आपको जो आपके जो हॉबीज़ हैं वो आपको यहाँ पे बतानी है। पसंद जो आपको खाने में पसंद है, आपकी वेजिटेबल है, आपका कलर्स है, जो भी पसंद है आपको वो बताने हैं। मित्र जो आपको अपने मित्र हैं, आपके जितने मित्र हैं उनके बारे में आपको यहाँ पे बताना है। अध्यापिका या अध्यापक जो भी आपके अच्छे मतलब अध्यापक आपको पढ़ाते हैं, आपको यहाँ पे उनको मेंशन करना है। आपका कोई फेवरेट टीचर होता है, आपको यहाँ पे उनका नाम लिखना है, उनके फ़ोन नंबर्स लिखने हैं और यहाँ पे आपको अपने लास्ट में फ़ोन नंबर देने हैं। देखिए टेन मेन पॉइंट्स हैं, अगर आप इनको अच्छे से कल, याद कर लेंगे तो आप ट्वेंटी फाइव lines हैं वो बहुत अच्छे से मेरे परिचय की कर पाएंगे। I hope आपको अच्छे से समझ में आया होगा कि हमने 25 lines हैं मेरा परिचय के बहुत आसानी से कर ली हैं। आप अपने बच्चों को ये सिखाइए ताकि कोई भी उनसे अपने बारे में, उनके बारे में पूछे तो वो बहुत आसानी से बता पाएँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.